Welcome to online Guruji classes. आज हम Algebra का पार्ट 1 देखेंगे, सॉरी पार्ट 7। और Online Guruji मेरे फेसबुक का ग्रुप है, आप इस पे मुझे ज्वाइन भी कर सकते हैं। जो लोग पार्ट 7 पहली बार देख रहे हैं उन लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है कि पहले आप पार्ट 1 से लेकर पार्ट 6 जरूर देख लें इस लेक्चर की, ठीक है, ताकि आपकी क्लैरिटी अच्छी बन जाए। ठीक है, आज हम इस लेक्चर में मैं आप लोगों के साथ एक फार्मूला डिस्कस करना चाहता हूं। उसके बाद उस फार्मूले पे आए हुए दो क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, ये फार्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला है। ठीक है, और जनरली मैं बोलता हूं कि 10 तक के मैथ्स के ही फार्मूले होते हैं, ये भी फार्मूला 10 तक के मैथ्स का ही है, बट क्या है, ये उसका थोड़ा सा एक रिफाइंड फॉर्म है, उस फार्मूले को थोड़ा सा मॉडिफाइड करके करा हुआ है। ठीक है, मेरा रिक्वेस्ट है कि आप इसे एज अ फार्मूला याद रखना। क्यों? क्योंकि ये फार्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है CGL के लिए, आपके स्पेशली Algebra के। प्रोबेबिलिटी है कि आपको क्वेश्चन मिले प्री या मेंस पे, तो पक्का एक ना एक क्वेश्चन मिले। ठीक है, देखो क्या क्या है, देखो मैं डिस्कस करता हूं आपसे। ठीक है, अच्छा, आपको ये इसका तो फार्मूला पता ही होगा। अगर मैं बोलूं a minus B का, देखो मैं बोलूं a minus B का whole square plus b minus c का whole square plus c minus a का होल स्क्वायर, इसके वैल्यू क्या होगा? अब इन तीनों को ओपन कर लीजिए, ये क्या होगा, a square plus b square minus 2ab, ठीक है, प्लस दूसरे को ओपन कर लीजिए आप, b square plus c square minus 2bc plus तीसरे को भी ओपन कर लीजिए, c square plus a square minus 2ac। Clear? इन तीनों को आप तो मतलब मैं क्या लिख सकता हूँ, a minus B का whole square plus b minus c का whole square plus c minus a का whole square is equal to 2a square plus 2b square plus 2c square minus 2ab minus 2bc minus 2ca।
a। Clear? तो मेरा क्या हो गया, a minus B का whole square plus b minus c का whole square plus c minus a का whole square is equal to, मैं 2 कॉमन ले लेता हूं और अंदर मेरे पास क्या आ जाएगा, a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c a। Clear? मैं 2 को इधर दे देता हूं तो मेरे पास क्या आ जाएगा, 1/2 का a minus B का whole square plus b minus c का whole square plus c minus a का whole square is equal to a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c. This is the formula. ठीक है, तो आपको क्या याद रखना है, आपको ये याद रखना है क्या कि a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c a। ठीक है, ये कितने के बराबर होता है, this is equal to 1/2 of a minus b का whole square plus b minus c का whole square plus c minus a का होल स्क्वायर। क्लियर? आपको ये फॉर्मूला बाय हार्ट याद करना है। ठीक है, और इस टर्म को आपने कहां पर देखा है दूसरी जगह, ये टर्म आप देखते भी हो कब, देखो आपको पता है ना, ए क्यूब, सॉरी आपने ये फॉर्मूला पता ही होगा आपको, a cube plus b cube plus c cube का फॉर्मूला क्या होता है, a plus b plus c bracket close upon sorry into a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c a plus 3abc। ये फॉर्मूला होता है। और हम क्या बोलते हैं इस फॉर्मूले में, हम बोलते हैं when When a plus b plus c is equal to 0, तो ये मेरा पूरा टर्म 0 हो जाता है। हम बोलते हैं a cube plus b cube plus c cube is equal to 3ABC बोलते हैं ना, ये वाला फॉर्मूला आप लोगों ने देखा होगा। तो इस पे ये जो टर्म है a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c a, अगर खाली इस टर्म की मैं बात करूँ तो इस टर्म को मैं कैसे लिख सकता हूँ, इस टर्म को मैं equal to 1/2 bracket a minus b का whole square plus b minus c का whole square plus c minus a का होल स्क्वायर, ऐसे भी लिख सकता हूँ। क्लियर? तो आप लोगों ने ये याद रखना है, ये चीज। क्लियर? मैंने आप लोगों को यहाँ पर इसे डिराइव करके इसलिए दिखा दिया ताकि क्या हो, आपको याद करने में आसानी हो जाए। अगर किसी चीज को रटना नहीं चाहिए, ठीक है। अब ये आपने डिराइव करके देख लिया ना कैसे ये आया। अब क्या होगा, इससे आपके दिमाग पे अब ये बात स्ट्राइक रहेगी, ठीक है, आप भूलोगे नहीं इसे जल्दी, ठीक है। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैंने आप लोगों को ये याद इसलिए करने को बोला है क्योंकि इस पे जो क्वेश्चन होते हैं ये सर्कुलर पे घूमता है ये वाला क्वेश्चन, और इस पे क्या है, hit and try method use नहीं हो सकता। यूज तो हो जाता है इस पे भी hit and try method, but उस पे क्या है वो ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा। इसके बजाय अगर आप इसे बाय हार्ट अगर याद रख लेते हैं, ठीक है, देखो थोड़े चीज तो याद रखने ही पड़ेंगे, तो उससे क्या होगा, आपको स्पीड अप हो जाओगे आप, ठीक है, आप एकदम से इसका अप्लीकेशन कर पाओगे। क्लियर? ओके, अब इस फॉर्मूले से रिलेटेड जरा अप्लीकेशन देखते हैं और देखते हैं कितने, अगर आपको ये फॉर्मूला पता है तो आप कितने आराम से क्वेश्चंस को कर सकते हो और कितने ट्रिक से इस क्वेश्चंस को पूछा जा सकता है वो भी हम देखते हैं, ठीक है। 2012 CGL के प्री का क्वेश्चन मैं डिस्कस करने वाला हूं, उस टाइम पे ये पूछा गया था। क्लियर? देखो क्वेश्चन था if x is equal to 997, y is equal to 998 and z is equal to 999, then the value of this expression। देखो अगर देखने में लगता है यार क्वेश्चन कितना कॉम्प्लिकेटेड है, मैं कैसे x को, कितने लोग अब ऐसे भी होंगे कि यहाँ वैल्यू पुट करके सॉल्व करना शुरू कर देंगे, ऐसे भी होते हैं, ठीक है, बट वैसा नहीं बनना, आपको स्मार्ट बनना है, ठीक है। आपको पता है कि आपके पास खाली 40 मिनट्स है, उन 40 मिनट्स पे आपने 50 क्वेश्चंस करना है। सॉरी आज मेरा थोड़ा गला खराब है तो थोड़ा वॉइस थोड़ा खराब ही हो रखा है मेरा। क्लियर? अब देखो, अब मैं कैसे अप्रोच करूंगा भाई, मुझे तो पता है, मैंने ये पढ़ा है कि x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x is equal to 1/2 of bracket x minus y का whole square plus y minus z का whole square plus z minus x का होल स्क्वायर। मैंने तो ये बात पढ़ा हुआ है। क्लियर? तो मेरे लिए तो ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल हो गया। तो ये क्या हो गया, 1/2 x कितना है 997, 997 माइनस y कितना है 998 प्लस y कितना है 998 माइनस 999 का स्क्वायर प्लस z कितना है 999 माइनस 997 का स्क्वायर। क्लियर? तो ये क्या हो गया, ये हो गया 1/2, देखो 997 माइनस 998 माइनस 1, माइनस 1 का स्क्वायर is 1 plus 998 minus 999 कितना हुआ माइनस 1, माइनस 1 का स्क्वायर is 1 plus 999 minus 997 कितना हुआ 2, 2 का स्क्वायर is 4। तो ये कितना हो गया 1/2 इंटू 6, ये कितना आ गया मेरे पास 3। So answer will be option C, 3। Clear? अच्छा, अगर ये देखो, अगर आपको ये फॉर्मूला पता हो तो आप इसे वर्बली कर सकते थे, ठीक है। आप बोलते x minus 1 minus x minus y का स्क्वायर, आप बोलते माइनस 1 का स्क्वायर 1, आप बोलते 998 माइनस 999 का स्क्वायर, आप बोलते माइनस 1 का स्क्वायर कर दिया, कितना हो गया 1 हो गया। आप बोलते ये 2, 2 का स्क्वायर 4, आप बोलते 1 प्लस 1 प्लस 4 6, आपने बोला उसका आधा, उसका आधा कितना हो गया 3। आप वर्बली इसे सॉल्व कर सकते थे, ठीक है।
वैसे इस क्वेश्चन को अगर पेपर में आए तो दूसरे अप्रोच से भी आप सॉल्व कर सकते हो, थोड़ा सा वो ट्रिकी अप्रोच है, ठीक है। नंबर सिस्टम जब हम कर लेंगे तो मैं आपको लास्ट डिजिट का कंसेप्ट बताऊंगा, ठीक है, वो भी आपको बहुत जगह काम आता है, ठीक है। अगर आपको लास्ट डिजिट का कंसेप्ट हम सीखेंगे उससे भी ये क्वेश्चन हो जाएगा आराम से, ठीक है, उतना कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला। खाली अगर आप लास्ट डिजिट के ही कंसेप्ट देख लो तो उससे भी ये क्वेश्चन हो सकता है। देखो मैं आपको बता ही देता हूं कैसे। अच्छा यहां देखो, एक्सप्रेशन लिख लेता हूं एक बार, ठीक है। ये है x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x, ठीक है। अब देखो एक्स स्क्वायर मतलब 997 का स्क्वायर, तो जब स्क्वायर होने वाला है 997 इंटू 997 करो, 7 7 जा 49, उसके नीचे तो आप क्रॉस लगा देते हो, ठीक है। तो मतलब लास्ट के डिजिट को मल्टीप्लाई करके जो लास्ट डिजिट आया 49 आया ना मेरा, उसमें पीछे वाला ही तो मेरा लास्ट डिजिट होगा ना, तो वही मेरा लास्ट डिजिट होगा, ठीक है। तो x square करूं, इसका स्क्वायर करूं तो लास्ट डिजिट क्या होने वाला है मेरा, 9 होने वाला है, प्लस 8 64, लास्ट डिजिट क्या होने वाला है, 4 होने वाला है। इसके आगे क्या है उससे मुझे मतलब नहीं है। प्लस z का स्क्वायर 999 का स्क्वायर, तो लास्ट डिजिट क्या है मेरा, 1, क्लियर। माइनस कॉमन ले लेता हूं सबसे, तो x into Y, तो खाली लास्ट लास्ट को 7 इंटू 8 56, तो लास्ट डिजिट क्या होने वाला है मेरा, 6 होने वाला है। y into z 8 into 9 72, तो लास्ट डिजिट क्या होने वाला है मेरा, 2 होने वाला है। Plus z into x 9 into 7 63, last digit क्या होने वाला है मेरा, 3 होने वाला है। इतना मुझे पता चल गया, ठीक है। अब इनका सम कर लो, देखो 9 प्लस 1 10, ऐसा होगा ना, समथिंग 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 लास्ट में 9 होगा, वैसे ही समथिंग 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 लास्ट में 4 होगा, समथिंग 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 लास्ट में 1 होगा। इनका अगर मैं सम करूं तो 9 प्लस 1 10 और 4 14, तो आप एक कैरी दे दोगे, यहाँ 4 आ जाएगा और यहाँ क्या होगा, समथिंग समथिंग समथिंग, मुझे उससे कोई मतलब नहीं। हाँ बट मुझे पता है लास्ट में क्या होने वाला है, 4 होने वाला है, माइनस। अच्छा अब वैसे इन्हें ऐड करो तो ये क्या होगा, something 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 6, something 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 2, something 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 3, तो 6 2 8 प्लस 3 11, 1 आने वाला है। तो मुझे तो बाकी नहीं, मुझे लास्ट के नंबर से मतलब है, बट इतना तो मुझे पता है हाँ लास्ट में तो 1 ही आने वाला है। और 4 माइनस 3 करोगे तो क्या आएगा, 1 आएगा, ठीक है। तो उससे भी मुझे आंसर मिल गया 3, ठीक है। ये वाले कंसेप्ट को डीपली हम तब स्टडी करेंगे जब हम नंबर सिस्टम पे आपके जाएंगे, ठीक है। ये भी बहुत एक इंपॉर्टेंट ट्रिकी क्वेश्चंस को सॉल्व करने का बहुत ही एक अच्छा तरीका होता है, ठीक है। आपको अगर मतलब ऐसा है, ये सारे ट्रिक्स आपको सीखने जरूरी है। जब ये सारे ट्रिक्स आप सीख जाओगे तो आप देखोगे कि अगर आपको कोई क्वेश्चन आता भी नहीं, आप चाहते हो उस पर तुक्का मारो, तो आपके पास तुक्का मारने के लिए भी लॉजिक होना चाहिए। और ये सारे ऐसे लॉजिक है जो मतलब मेरे हिसाब से 80% अप्रोक्सीमेटली आपको सही आंसर देकर जाते हैं। Clear? Okay, next question discuss करते हैं। ये वाला लॉजिक जो है, हम नंबर सिस्टम जब आपको मैं पढ़ाऊंगा तो उसमें ये सारे कंसेप्ट्स आपके क्लियर हो जाएंगे कि कैसे ये ऐसे भी मैं अप्रोच कर सकता हूँ क्वेश्चंस को, ठीक है। जहां भी ज्यादा मल्टीप्लिकेशन आता है वहां पर ये अप्रोच होता है। एक और अप्रोच है, वो हम चलो नंबर सिस्टम पे ही डिस्कस करेंगे सारा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखता हूँ। देखो ये क्वेश्चन है, देखो क्वेश्चन is, देखो a minus b is equal to 3, b minus c is equal to 5 and c minus a is equal to 1, then the find the value of this expression। ठीक है, अभी मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस करा है, ठीक है। आपको पता है a cube plus b cube plus c cube का फॉर्मूला क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है आपका a plus b plus c bracket a square plus b square plus c square minus ab minus bc minus ca plus 3abc। ये आपको पता है। मैं इस 3abc को इधर ले आता हूं तो मेरे पास क्या हो जाएगा, a cube plus b cube plus c cube minus का 3abc is equal to a plus b plus c bracket close a square plus b square plus c square minus ab minus bc minus c। Clear? अब मैं मेरा एक्सप्रेशन मुझे ये बनाना है तो मैं इस a b c को नीचे ले आता हूं, तो मैं क्या लिख सकता हूं, a cube plus b cube plus c cube minus 3abc over a plus b plus c is equal to a square plus b square plus c square minus का ab minus का bc minus का ca। ठीक है, अब यहां तक तो आप पहुंच जाओगे, यहां पर आते ही अगर आपको वो फॉर्मूला पता है तो आपको स्ट्राइक हो जाएगा, यार इसका तो मेरे पास फॉर्मूला है ना, इसे मैं लिख सकता हूँ 1/2 ब्रैकेट a minus b का whole square plus b minus c का whole square plus c minus a का होल स्क्वायर। क्लियर? ओके, और इसकी तो वैल्यू दे रखी है मुझे, तो 1/2 a minus b का होल स्क्वायर 3 का square 9 plus b minus c का होल स्क्वायर 5, 5 का square 25 plus c minus a का होल स्क्वायर 1 का स्क्वायर 1। तो ये कितना आ गया 1/2 of into 9 plus 1 10 plus 25 35, और ये कितना हो गया आपका 17.5, 17.5। A will be your answer. Clear? अगर इसी क्वेश्चन को आप यहां पर वैल्यू पुट करके देखता हूं, चलो मैं बोलता हूं a minus b is equal to 3 है, मैंने बोल दिया यार a को 4 ले लेता हूं, b को 1 ले लेता हूं। क्लियर? 3 बन गया। मैंने बोला b 1 है, अब ये b minus c 5 है, तो मैंने बोल दिया c को मैं कितना ले लेता हूँ, -4 ले लेता हूँ। ठीक है, तब भी मेरा बन गया 5 बन गया। अब c minus a, c कितना है मेरा -4 और a कितना है मेरा, a है मेरा 4, -4 इंटू -4 -8, ये बना नहीं। तो ये क्या है, ये लिंक्ड है, ये a है, ये b है, ये c है, a b b c c a, ये आपस में लिंक्ड है, सर्कुलरली रिंग्ड है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस में सब्स्टिट्यूट करके इनकी वैल्यू निकाल पाना मुश्किल है। क्यों? क्योंकि ए बी के साथ भी लिंक है, ए सी के साथ भी लिंक है, सॉरी, तो ए दोनों के साथ लिंक है, तो वो वैल्यू ढूंढ पाना बहुत मुश्किल है। ठीक है, ओके, इसलिए जहां भी इस टाइप के क्वेश्चन मिले कि ए का लिंक आप एक ही बार में आपको पता चल जाएगा यार ये तो लिंक का क्वेश्चन है। ठीक है, उस पर आपको अप्रोच ही करना पड़ेगा, लॉन्ग मेथड अप्रोच ही करना पड़ेगा। वैसे इतना लॉन्ग तो है नहीं, ये देखते ही आपके दिमाग में सीधा क्लिक होना चाहिए कि यार -3abc यहाँ आ गया, ब्रैकेट में a plus b plus c ये नीचे चले गया है, तो वो क्या हो गया a square plus b square plus c square minus a b वाला हो गया। वो क्या होता है half of a minus b का होल स्क्वायर। उसने आप वर्बली भी कर सकते हो, practice, it's all about practice, the more you practice The more you perfect, ठीक है, आप उतने ही परफेक्ट होते जाओगे। क्लियर? आज हम सिर्फ ये दो क्वेश्चन ही डिस्कस करेंगे क्योंकि ये दो क्वेश्चन बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं, ठीक है। आप इस फॉर्मूले को याद रखिए, जॉट डाउन कीजिए अपनी कॉपी में, जैसे भी आपको याद रखना है याद कीजिए, बट इसे याद रखिए क्योंकि ये क्या है आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस होते हैं इस फॉर्मूले में, ठीक है, बस वो उसको पूछने का तरीका अलग होगा। क्लियर? ओके, तो आप कमेंट्स कीजिए, लाइक कीजिए, ठीक है, और कोई प्रॉब्लम है तो उसे आप मेरे फेसबुक ग्रुप Online Guruji पे लिखिए, ठीक है। देखो वहां पर मेरे पास बहुत सारे मैसेज आते हैं आप लोगों के, ठीक है, बहुत सारे आप लोगों के वीडियोस पे कमेंट्स भी होते हैं, बट मेरे लिए पॉसिबल नहीं है कि मैं वो सारे कमेंट्स पढ़ूँ और सारे कमेंट्स पे आंसर करूँ। तो जो लोग मेरे ग्रुप पे हैं उन लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है कि कोई अपनी प्रॉब्लम पोस्ट करता है तो प्लीज़ उसे सॉल्व कर दीजिए आप लोग, ठीक है। आपस में कोऑर्डिनेट करेंगे तो और अच्छा रहेगा आप लोगों को, ठीक है। तो जो भी कोई प्रॉब्लम करता है तो उसे आप लोग सॉल्व कर दीजिएगा, ठीक है। मैं भी देखता ही रहता हूँ, बट क्या है टाइम की थोड़ी स्कैरिसिटी है, ठीक है, बट आप लोग कीजिए, ठीक है, मेहनत कीजिए, पेपर आने वाला है, जितना मेहनत करेंगे, ठीक है, आपका मैथ्स उतना स्ट्रांग होता रहेगा। Clear? Okay, thank you.